आज हम लोग इस वीडियो में west Bihar versus east Bihar देखेंगे और बहुत सारे पैरामीटर्स पर दोनों रीजन को कंपेयर करेंगे। वेस्ट बिहार में कौन कौन से शहर आते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप जूम करेंगे तो वेस्ट बिहार आपको बहुत अच्छे से दिख जाएगा। वेस्ट बिहार में अगर सही तरीके से कंपेयर किया जाए तो इस तरीके से कुछ मैप बनेगा। ये है वेस्ट बिहार। और ईस्टर्न बिहार में जो कोसी नदी है, कुछ इस तरीके से मैप बनेगा। ये रीजन हो गया नॉर्थ सेंट्रल बिहार, ये रीजन हो गया साउथ सेंट्रल बिहार और ये रीजन हो गया वेस्टर्न बिहार। ये हो गया नॉर्थ वेस्ट बिहार, ये हो गया साउथ वेस्ट बिहार, ये नॉर्थ सेंट्रल बिहार, ये हो गया नॉर्थ सेंट्रल बिहार, ये हो गया साउथ सेंट्रल बिहार, ये हो गया नॉर्थ ईस्ट बिहार, ये हो गया, ये पूरा हो गया ईस्टर्न बिहार। तो हम लोग बात करेंगे कि जो western Bihar versus eastern Bihar, क्योंकि हम लोग बराबर देखते हैं नॉर्थ वर्सेस साउथ तो लोग कर लेते हैं कंपेयर, लेकिन वेस्ट वर्सेस ईस्ट बिहार शायद अभी तक किसी ने कंपेयर नहीं किया होगा। तो सबसे पहले हम लोग शहरों को देख लेते हैं कि कौन-कौन से शहर वेस्टर्न बिहार में आ रहे हैं, कौन-कौन से शहर ईस्टर्न बिहार में आ रहे हैं। अगर हम शहरों को देखें तो वेस्टर्न बिहार में एक तो आपको यहाँ पे बेतिया देखने को मिल जाएगा, मोतिहारी, गोपालगंज, सिवान, और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा छपरा। छपरा के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा भभुआ, ये रहा भभुआ, ये रहा सासाराम, ये रहा बक्सर, और यहीं पे कहीं पे छोटा सा शहर है आरा। बस। ईस्टर्न बिहार की हम लोग बात करें यदि, तो आपको देखने को मिलेगा लखीसराय, जमुई, बांका, मुंगेर, खगड़िया, बेगूसराय, जिसको क्या बोला जाता है बेगूसराय को पता होगा, जो बीपीएससी वगैरह का तैयारी करते हैं या फिर बिहार स्पेशल पढ़ते हैं उनको पता होगा बेगूसराय को इंडस्ट्रियल कैपिटल ऑफ बिहार भी बोला जाता है। फिर है Bhagalpur, silk city of Bihar या फिर सिल्क सिटी ऑफ इंडिया। और फिर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सहरसा, खगड़िया तो मैंने बता ही दिया, यहाँ पे कटिहार, पूर्णिया, मधेपुरा, अररिया, सुपौल, फारबिसगंज और यहाँ पे फाइनली किशनगंज। तो अब इसमें से अगर हम देखें कि कौन बड़ा शहर है, बड़ा शहर, क्योंकि सबसे पहले तो लोग यही देखते हैं कि कौन सा रीजन अमीर ज़्यादा है, कौन सा रीजन डेवलप ज़्यादा है। तो ऑफ कोर्स ईस्टर्न बिहार आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि eastern Bihar is more prosperous than western Bihar. कैसे? यहाँ पे मैं पक्षपात बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ। कैसे? क्योंकि भागलपुर जैसे बड़े शहर, पूर्णिया, बेगूसराय, जमुई, ये सब जो बड़े शहर हैं ये ईस्टर्न बिहार में ही है। फिर आप ये देख लीजिए कि पटना के बाद जो जीडीपी पर कैपिटा जो सबसे ज़्यादा हाई है वो मुंगेर का है। भागलपुर बहुत बड़ा शहर है, पटना के बाद भागलपुर ही सबसे ज़्यादा डेवलप्ड शहर बिहार में माना जाता है। पूर्णिया भी पीछे नहीं है और एयरपोर्ट ऑलरेडी पूर्णिया में पास हो चुका है, सैंक्शन हो चुका है पूर्णिया में। तो एयरपोर्ट भी ईस्टर्न बिहार के पास हो गया, जबकि वेस्टर्न बिहार के पास एक भी एयरपोर्ट नहीं है। खनिज संपदा के अनुसार से देखें यदि तो ईस्टर्न बिहार के पास सोना का खान है सबसे बड़ा। आप इस चीज़ को देखिए, सोना का खदान। ये झारखंडी लोग जो सब प्राउड करते हैं कि कोयला कोयला, अरे मतलब मैं कहना चाहता हूँ क्या घंटा कोयला बहन भाई, बिहार के पास सोना का खदान है भाई, सोना का खदान है बिहार के पास, वो भी अपने अंग प्रदेश के क्षेत्र में है। इससे ज़्यादा प्राउड की बात क्या होगी। तो एयरपोर्ट हो गया, खनिज संपदा हो गया, डेवलप्ड सिटीज़ हो गए, ये सब सारे के सारे कहाँ हैं? ईस्टर्न बिहार में। और हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से यदि देखा जाए तो सिविलाइजेशन कहाँ पे रही? आप लोग कल्चर की बात करते हैं कि कल्चर, यहाँ का कल्चर वहाँ का कल्चर, छपरा में चिरांद नाम का जो साइट है वो है, लेकिन वो कौन सा साइट? नियोलिथिक साइट, सारण के आसपास वो पड़ता है। और जबकि मुंगेर में जो मिला है वो पैलियोलिथिक साइट मिला है, पैलियोलिथिक। तो आप इस चीज़ से सोच सकते हैं कि प्री हिस्ट्री में भी ईस्टर्न बिहार आगे है और हिस्ट्री में अंग सिविलाइजेशन यानी जो चंपा सभ्यता थी वो तो है ही। तो हर पर्सपेक्टिव से देखा जाए, एयरपोर्ट हो या फिर और भी किसी चीज़ के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो वेस्टर्न बिहार ईस्टर्न बिहार के मुकाबले अभी बहुत पीछे है। बड़े शहर ईस्टर्न बिहार में ज़्यादा हैं। कोई एक चीज़ ऐसा है जिसमें कि वेस्टर्न बिहार आगे है? अगर हम ओवरऑल बात करें तो हो सकता है बाद में कुछ भोजपुरिया लोग कमेंट करेंगे कि सा, सासाराम का लिटरेसी रेट जो है ज़्यादा है। तो आप केवल सासाराम को मत देखिए, आप बेतिया और मोतिहारी का भी पॉवर्टी इंडेक्स को देखिएगा और वहाँ का लिटरेसी रेट को भी देखिएगा, फिर बात करिएगा। और दूसरी बात, ईस्टर्न बिहार में भी मुंगेर पीछे नहीं है लिटरेसी रेट में। लिटरेसी रेट में सासाराम के बाद मुंगेर ही है, अगर पटना को हम बाईपास करें तो। जबकि मुंगेर, भागलपुर, बेगूसराय, खगड़िया, लखीसराय, इन सारों का literacy rate, overall literacy rate देखा जाए तो उसमें भी ईस्टर्न बिहार आगे है। तो हर दृष्टि से आपको ईस्टर्न बिहार ज़्यादा प्रॉस्पेरस और ज़्यादा समृद्ध देखने को मिलेगा वेस्टर्न बिहार से। तो इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया हो और बिल्कुल भी आप लोग हेट कमेंट मत करिएगा। हेट कमेंट करने वाला का दिमाग छोटा और हेट कमेंट करने वाला का डैश डैश डैश। जय हिंद, जय भारत, जय अंग प्रदेश, आंगी भाषा अंगिका भाषा जिंदाबाद।